हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे थोड़ी डिटेल शेयर करूंगा about Ron Barcelo Dorado rum. तो गाइस, ये एक इम्पोर्टेड रम है जो Dominica कंट्री है, वहाँ से इंडिया इंपोर्ट होती है। तो ये एक डोमिनिकन रम है। तो गाइस, मैं आपको बता दूं, बार्सिलो जो डिस्टिलरी है ये Dominica कंट्री में सिचुएटेड है और वहीं से ही ये रम बनती है और इंडिया इंपोर्ट होती है। तो गाइस, एक बार मैं इसकी पहले आपको बॉटल दिखा देता हूँ, फिर कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बताऊंगा। तो एक बार इसकी बॉटल दिखा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, एक बहुत ही यूनिक शेप और बहुत ही गुड लुकिंग बॉटल है इसकी। एक इम्पोर्टेड रम है गाइस, ये विस्की नहीं है, एक इम्पोर्टेड रम है। मैं आपको क्लोज लुक दिखा देता हूँ इसका। तो फ्रेंड्स, एक बहुत ही ब्यूटीफुल गुड लुकिंग बॉटल है, एक गोल्डन कलर का लुक है बॉटल में। एंड फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये रॉन बार्सिलो एक डिस्टिलरी है जो Dominica कंट्री में सिचुएटेड है और ये रम बनाती है। एक तो डार्क रम जिसको हम बोलते हैं, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन इसका कलर हमारी इंडियन ओल्ड मॉन्क और बकार्डी ब्लैक जैसा कलर नहीं है, एक विस्की के जैसा कलर है, लेकिन ये एक रम है। और एक बनाती है वाइट रम, जैसे हमारी बकार्डी वाइट है तो एक ऐसी आती है इसकी रम। तो गाइज़, मैं आपको बता दूं, ये जो रम है ये शुगर केन के जूस से बनती है। इसमें मोलासेस बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर इंडिया में जो रम है, जैसे ओल्ड मॉन्क है, मैकडॉवल रम है, बकार्डी ब्लैक है, इनमें ये सब मोलासेस से बनती है। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि मोलासेस जो है वो एक शुगर केन का बाय प्रोडक्ट है, मतलब जो किसी यूज़ का नहीं रहता, तो उसमें से विस्की और रम में यूज़ होता है इंडिया में। तो गाइज़, लेकिन ये जो रम है ये शुगर केन के जूस से बनती है, इसमें मोलासेस बिल्कुल नहीं है और इसको around two to three years ex oak barrel में मैच्योर किया जाता है। तो एक बहुत ही लाइट और स्मूथ टेस्ट देती है गाइस ये, और बहुत ही अच्छी और गुड क्वालिटी की रम है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, आ, ये एक 750 एम एल की बॉटल है और 37.5% इसका अल्कोहल स्ट्रेंथ है। और मैं प्राइस की बात करूं तो अराउंड 2400 रुपीज़ इसका प्राइस है इन उत्तराखंड। आपके स्टेट में और अदर स्टेट में प्राइस वेरी कर सकता है, लेकिन गाइस ये बहुत कम देखने को मिलती है, हर स्टेट में नहीं मिलती है देखने को। मुझे बड़ी मुश्किल से मिली है यहाँ पे, तब मैंने सोचा मैं इसको लूँ, क्योंकि विंटर्स में तो गाइस आजकल विंटर सीज़न चल रहा है तो रम का मौसम तो है ही। तो एक बहुत ही सूदिंग और बहुत ही स्मूथ रम है गाइस ये, और शुगर केन के जूस से बनती है। एक बड़ा ही अलग मेथड है इनका इस रम को बनाने का, और फिर ये उसको ओक बैरल में मैच्योर करते हैं। और गाइस, जैसे इंडिया में आप जानते हैं बड़ी डार्क कलर की रम मिलती है, लेकिन इसका कलर विस्की जैसा ही है, उससे भी थोड़ा लाइट ही है कलर। और गाइस, अगर मैं इसके टेस्ट की बात करूं तो टेस्ट में आपको मिलेगा इसमें ओकीनेस, caramel, cherry, butterscotch and cocoa का थोड़ा आपको इसमें फ्लेवर मिलेगा। बहुत ही लाइट एंड स्मूथ रम है गाइस, क्योंकि 37.5 परसेंट इसका अल्कोहल स्ट्रेंथ है, थोड़ा अल्कोहल भी कम है, इस वजह से ये थोड़ा और ज़्यादा स्मूथ लगती है। तो गाइस अगर आपको ये कहीं रम मिले तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत अच्छी लगेगी ये रम। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe my channel. Thank you friends, thank you very much for watching this video.